बड़े ही दुखी मन से आप सभी को ये तस्वीर दिखाने लग रहे हैं भाई। महेंद्रगढ़_के_कनीना गांव की ये तस्वीर है, जहां जी एल पब्लिक स्कूल की एक बस सुबह सुबह इसका एक्सीडेंट हो गया और इस एक्सीडेंट के अंदर छः से सात बच्चों की जान चली गई। हालांकि सबसे बड़ा जो सवाल उठता है वो ये है कि आज ईद की सरकारी छुट्टी होने के बावजूद भी इस स्कूल की छुट्टी क्यों नहीं थी, जिसको देखते हुए जिस तरीके से ग्रामीणों ने रोष प्रकट किया, रोड और जाम करने की कोशिश करी। हालांकि पुलिस प्रशासन ने आश्वासन देकर जाम खुलवाया और जानकारी के अनुसार इनके जो प्रिंसिपल हैं स्कूल के और जो ओनर हैं राजेंद्र सिंह जी, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया और जो ड्राइवर जो मौके से फरार हो गया था बस को छोड़ के, उसको भी गिरफ्तार कर लिया गया। और मिली जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि सुबह जिस टाइम ये बस चली, स्कूल पहुंचने से पहले ही इसका एक्सीडेंट हो गया और ये एक्सीडेंट से ठीक पंद्रह मिनट पहले भी उस ड्राइवर ने, जो बच्चों ने बताया, एक गुड़िया है जिसका नाम मानसी है जो दसवीं क्लास में पढ़ती है, वो इसी बस में मौजूद थी। उसके साथ उसके दो छोटे भाई भी इसी बस में मौजूद थे, जिनमें से एक की इस एक्सीडेंट में ऑन स्पॉट डेथ हो जाती है, दूसरा हॉस्पिटल में है। मानसी ने बताया कि सुबह जैसे ही ड्राइवर बस लेके चला और जो प्रत्यक्षदर्शी है या जो स्कूल के बच्चे हैं, जो भी पत्रकारों ने बातचीत करी है उन्होंने, उसमें बच्चों ने बताया है कि ड्राइवर ने शराब पी रखी थी और बस की स्पीड भी कुछ ज़्यादा ही थी। तो सुबह शराब के नशे में ड्राइवर ने बस को एक खेत के अंदर उतार दिया। उस टाइम भी बाल बाल बच गए और जो आसपास के किसान थे उन्होंने चाबी निकाल ली बस की और प्रिंसिपल के पास फ़ोन किया कि ऐसे ऐसे हादसा होने से बच गया। लेकिन जो जानकारी के अनुसार सुनने में आया वो ये है कि प्रिंसिपल ने फ़ोन पर कहा कि आप इनको जाने दें, तो लोगों ने वापस उनको चाबी दे दी और उसके ठीक पंद्रह मिनट बाद कंट्रोल ना होने की वजह से ये बस एक बड़े से पेड़ से टकराई और उसके बाद ये पलट गई, जिसके अंदर छः से सात बच्चों की जान चली गई और करीब बारह से चौदह बच्चे घायल भी हैं। एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है। स्कूल वालों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जिस तरीके से एक सरकारी छुट्टी होते हुए भी सभी डिपार्टमेंट की आज सरकारी छुट्टी थी, उसके बावजूद भी स्कूल क्यों खोला गया, सबसे बड़ा सवाल ये है। हालांकि प्रिंसिपल को, जो इसके ओनर हैं, उनको गिरफ्तार किया गया, पूछताछ के लिए पुलिस ने अरेस्ट किया है, ड्राइवर को पकड़ लिया, लेकिन छः से सात परिवार आज उजड़ गए।
जितने भी ड्राइवर साथी हैं, चाहे हरियाणा रोडवेज़ के ड्राइवर हो, प्राइवेट बस के ड्राइवर हो या किसी भी स्कूल के बस के ड्राइवर हो, सभी से हाथ जोड़ के गुजारिश है, कृपया आप ऐसा काम ना करें। शराब कोई भी व्यक्ति अगर थोड़ा बहुत कोई पीता है तो वो घर जाकर अपना रात को पी सकता, कोई दिक्कत नहीं होती, वो अपनी व्यक्तिगत ज़िंदगी होती है। लेकिन शराब पी के कभी भी कोई भी बस नहीं, कोई भी व्हीकल है वो आपको नहीं चलाना चाहिए, क्योंकि सैकड़ों लोगों की ज़िंदगी आपके हाथ में होती है, क्योंकि पचास से साठ पचास से साठ यात्री आपकी बस में होते हैं और हो सकता आपकी एक गलती की वजह से सामने से कोई बस आ रही होती है तो सौ के करीब यात्री हो जाते हैं दो बसों में। तो इस तरीके की जो गलत बात है वो किसी भी ड्राइवर को नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आज एक ड्राइवर की लापरवाही की वजह से उसके अपने स्वार्थ यानी अपने उसके खुद की शराब की पीने की वजह से सात से आठ घर उजड़ गए और एक बड़ा मातम स्कूल के अंदर छा गया, स्कूल के बच्चों के अंदर छा गया और उन छोटे छोटे बच्चों के दिल पे क्या गुजरी होगी जिनके सामने छः से सात बच्चों की लाशें पड़ी थी। किस तरीके से उन्होंने अपने आप को संभाला होगा उस टाइम पे। बहुत दुखद घटना है। ज़्यादा से ज़्यादा इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, हमारी यही मांग है प्रशासन से। और इस तरीके की जांच भी होनी चाहिए भाई, छुट्टी के बावजूद ये एक नहीं, क्या पता और भी प्राइवेट स्कूल आज के टाइम खुले हो तो इस तरीके के नहीं होने चाहिए। जय जवान।